आज हम देखेंगे xtractor brush ZBrush में किस तरह से यूज़ किए जाते हैं और इनका यूज़ करके हम किस तरह की स्कल्पटिंग को क्रिएट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास एक डॉगी मॉडल है, ये डिफ़ॉल्ट मॉडल है, ZBrush में आपको आसानी से मिल जाएगा। आपको लाइट बॉक्स में जाना है और यहाँ पर प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पर एक डॉग नाम का ऑब्जेक्ट है, इस पर आप डबल क्लिक करोगे तो ये मॉडल आपको आसानी से मिल जाएगा आपके वर्क स्पेस में। ब्रश का साइज़ काफ़ी बड़ा आ रहा है, हम साइज़ को यहाँ से छोटा करते हैं और थोड़े से डिवीज़न बढ़ाते हैं। ये डिवीज़न थोड़े से रफ दिखाई दे रहे हैं, तो आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और डी बटन को प्रेस करेंगे टू और थ्री टाइम्स, ताकि आपके डिवीज़न यहाँ पर ज़्यादा होंगे तो आपको ब्रश चलाने में आसानी होगी। अल्फ़ा के अंदर एंड यहाँ पर हम कुछ अल्फ़ा लेते हैं, लाइक कि ये अल्फ़ा हमको चाहिए होगा और इस अल्फ़ा को हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो देखो ये सरफेस हमने थोड़ी सी रफ़ करी हुई है। साइज़ ब्रश का थोड़ा सा छोटा करते हैं और ब्रश का, ब्रश की जो कैपेसिटी है वो कम करते हैं क्योंकि ये सरफेस को बहुत ऊपर उठा रहा है। तो लेट्स कि हम यहाँ पर थोड़े सी देखो अब उतने सरफेस ऊपर नहीं उठ रहे हैं, थोड़ा सा क्लोज करके दिखाते हैं ये यहाँ पर। तो अब हमने ये थोड़ा सा इसकी सरफेस को ड्रॉ कर लिया है ये। अब आपको लगता है कि आ, ये सरफेस हमारी कहीं और हमें कॉपी करनी है या कहीं और लगानी है, तो अब xtractor brush का आप यूज़ करोगे। तो xtractor brush आपका सिंपली क्या करता है, जैसे आपका फ़ोटोशॉप में क्लोन टूल यूज़ होता है, यहाँ पर xtractor brush वैसा ही यूज़ होता है कि किसी भी सरफेस का स्ट्रक्चर जो है उसको वो कॉपी करेगा और फिर वो आ, कहीं पर भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो देखते हैं xtractor brush कैसे। तो बी आपको प्रेस करना है कीबोर्ड से और एक्स प्रेस करना है ताकि आपको यहाँ पर xtractor brush मिल जाए। तो यहाँ पर जैसे ही आपने इसको क्लिक किया एक्सट्रैक्टर को, यहाँ पर आप देखोगे कि ये xtractor brush आ चुका है। आपको ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये कॉपी करना है, तो आप जी बटन को प्रेस करेंगे, जी फॉर गॉट, गॉट माने बकरी। आप जी बटन को प्रेस करेंगे, जैसे ही आप जी बटन को प्रेस करेंगे आपका जो ब्रश है उसका कलर देखो कैसा ब्लू, कुछ स्काई ब्लू टाइप का हो गया है। आपको जो भी स्ट्रक्चर यहाँ से कॉपी करना है आप वहाँ पर ऐसा क्लिक करेंगे, इसे ड्रैग करके ऐसा ड्रैग करेंगे। जहाँ तक आपने ड्रैग किया उसने क्या किया, यहाँ पर देखिए अल्फ़ा में उसको डाल दिया है। तो इतना ब्रश आपका अल्फ़ा में आ चुका है, इसका मतलब क्लोन बनाया जा चुका है। अब इसको आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। तो लेट्स कि हमें आंखों के पास यूज़ करना है तो थोड़ा सा, या फिर यहाँ पर लिप्स में नीचे यूज़ करना है तो हल्का सा हम यहाँ पर ऐसा चलाते हैं। देखिए आसानी से वो यहाँ पर बन रहा है। हम आँखों के पास भी चाहते हैं ऐसा कुछ, तो आँखों के पास भी बनाया जा सकता है। ये देखिए इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा आ रही है तो आपको यहाँ से जी इंटेंसिटी कम कर लेनी है ताकि सरफेस बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन ना हो। तो यहाँ पर देखिए हमें आसानी से वो चीज़ें मिल गई। तो इस तरह से आपने देखा कि आपने xtractor brush का किस तरह से यहाँ पर यूज़ किया है और क्लोनिंग एक टाइप से करी है कि किसी भी स्ट्रोक की हम क्लोनिंग कर लेते हैं और फिर उसको हम कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना आपको किस टाइप की वीडियो की ज़रूरत है। Thank you.